नमस्कार, जय श्री राम। मैं दीपेंद्र तिवारी, ज्योतिषाचार्य, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Hora Shastra Astrology में। मित्रों, आज हम बात करेंगे पदोन्नति के बारे में और प्रमोशन के बारे में। अगर आप किसी भी क्षेत्र में नौकरी करते हैं, चाहे आप प्राइवेट नौकरी करते हो, चाहे आप सरकारी नौकरी करते हो, और आपको नौकरी करते करते दस वर्ष व्यतीत हो चुके हों और अभी तक आपका प्रमोशन नहीं हुआ हो, आपकी पदोन्नति नहीं हुई हो, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और हमारे द्वारा बताए गए सूत्र को ध्यान से ज़रूर सुनें। मित्रों, होता क्या है, हमारी पदोन्नति न होने का कारण हमारे ग्रह होते हैं। अगर आपकी कुंडली में जो ग्रह हैं वह अच्छी स्थिति में नहीं होंगे तो आपकी पदोन्नति में बाधा डालेंगे, यानी आपके प्रमोशन में बाधा डालेंगे। आप अपनी कुंडली में स्वयं देख सकते हैं कि आपके प्रमोशन में कौन से ग्रह बाधा डाल रहे हैं। जो ग्रह बाधा डाल रहे हैं उन ग्रहों का जप तप अनुष्ठान करके, उन ग्रहों को शांत करके आप प्रमोशन पा सकते हैं। अब आप जानेंगे कैसे कि आपकी कुंडली में कौन से ग्रह बाधा डाल रहे हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर जरूर करें, जिससे यह जानकारी सभी मित्रों तक पहुंच सके। मित्रों, ग्रह देखने का यह एक तरीका है। आप अपनी कुंडली खोलें, कुंडली का जो लग्न चार्ट होता है उसको देखें। लग्न चार्ट का जो दसवां भाव होता है वह हमारी नौकरी का होता है, पदोन्नति का होता है, प्रमोशन का होता है, मान सम्मान का होता है, रोजगार का होता है, आजीविका का होता है, और आप किस कार्य क्षेत्र में सफल हो पाएंगे वह यह वह भी दसम भाव से ही देखा जाता है। तो मित्रों, हम बात कर रहे हैं केवल पदोन्नति के बारे में, यानी प्रमोशन के बारे में। तो आपको दसम भाव को केवल देखना है। आपको देखना है कि दसम भाव का स्वामी जो भी ग्रह हो वह किस स्थिति में हो होगा।
यानी दसम भाव का स्वामी छठे भाव में, अष्टम भाव में, द्वादश भाव में होगा तो आपकी पदोन्नति में रुकावट होगी, आपके प्रमोशन में रुकावट होगी। अब आप यह कैसे जानेंगे कि आपका दसम भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है? तो इसको जानने के लिए आपको सबसे पहले तो राशियों के बारे में जानना पड़ेगा और राशि के स्वामी के बारे में जानना पड़ेगा। अगर अगर आप राशि के बारे में नहीं जानते हैं और राशि के स्वामी के बारे में नहीं जानते हैं तो आप हमारी पिछली वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि राशियाँ कौन-कौन सी होती हैं, कितनी होती हैं, उनके नाम क्या होते हैं और राशि के स्वामी कौन से ग्रह होते हैं। अभी हम आपको केवल यही बताएंगे, स्वामी के बारे में ही बताएंगे कि आपको स्वामी देखना है। जो राशि होती है, राशि का जो स्वामी होता है वह उस भाव का स्वामी बन जाता है। मान लीजिए दसम भाव में मेष राशि है तो मेष राशि का स्वामी मंगल होता है। तो मंगल दसम भाव में अगर मेष राशि है तो मेष राशि का स्वामी मंगल छठे भाव, आठवें भाव, द्वादश भाव में होगा तो आपकी पदोन्नति में रुकावट हो जाएगी। या फिर दसम भाव का स्वामी कोई भी ग्रह हो सकता है, केवल मंगल ही नहीं, कोई भी ग्रह हो सकता है। हम आपको शॉर्ट में बता दे रहे हैं कौन सी राशि का स्वामी कौन सा ग्रह होता है। मेष वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होता है, वृष तुला राशि का स्वामी शुक्र होता है, मिथुन कन्या राशि का स्वामी बुध होता है, कर्क का स्वामी चंद्रमा होता है, सिंह का स्वामी सूर्य होता है, धनु मीन राशि का स्वामी गुरु होता है, मकर कुंभ राशि का स्वामी शनि होता है। बारह राशियां होती हैं, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन। इस प्रकार से राशि होती है। तो आप पुनः समझ लें, दसम भाव में जो राशि होगी उसका स्वामी यदि छठे भाव, आठवें भाव और द्वादश भाव में बैठेगा तो आपकी नौकरी में पदोन्नति होने में विलंब हो जाएगा। अगला सूत्र है, दसम भाव पर पापी ग्रह की दृष्टि होगी तो भी आपकी पदोन्नति में विलंब होगा। पापी ग्रह जैसे सूर्य, मंगल, शनि, राहु, केतु, इन ग्रहों की दृष्टि होगी तो आपकी पदोन्नति में रुकावट पैदा होगी। दसम भाव में नीच राशि का ग्रह बैठा हो या शत्रु राशि का ग्रह बैठा हो तब भी आपकी नौकरी में पदोन्नति हो जाएगी। अब नीरा, नी, नीच राशि का स्वामी कौन होता है और शत्रु राशि का ग्रह कौन होता है, वह इसके बारे में भी हमने आपको पिछली वीडियो में बता दिया है।
अगर दसम भाव पाप कर्तरी में हो, यानी दसम भाव से दूसरे भाव और दसम भाव से द्वादश भाव में पापी ग्रह बैठे हों, तब भी आपकी पदोन्नति, नौकरी की पदोन्नति में दिक्कतें हो जाएंगी। दसम भाव से आगे यानी ग्यारहवें भाव में, दसम भाव से पिछले यानी नौवें भाव में पापी ग्रह बैठे होंगे तो आपकी पदोन्नति में रुकावट पैदा होगी। दसम भाव का स्वामी जो भी ग्रह हो, वह नीच हो, शत्रु राशि में हो, वह ग्रह पाप ग्रह से पीड़ित हो, पाप कर्तरी में होगा, तब भी आपकी पदोन्नति में रुकावट पैदा होगी, आपकी पदोन्नति नहीं हो पाएगी। अगर नीच राशि का ग्रह दसम भाव में बैठा हो और उसी राशि की महादशा अंतर्दशा चल रही हो, तब भी आपकी नौकरी में पदोन्नति होने में विलंब होगा। छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी की महादशा अंतर्दशा चल रही होगी, तब भी आपकी नौकरी में पदोन्नति हो नहीं हो पाएगी, उसमें विलंब होगा। दसम भाव के जो कारक ग्रह होते हैं, जैसे सूर्य, शनि, मंगल, बुध, यह ग्रह दसम भाव के कारक ग्रह होते हैं। अगर कारक ग्रह भी किसी न किसी प्रकार से कुंडली में पीड़ित होंगे, अशुभ स्थिति में होंगे, पाप कर्तरी में होंगे, कम अंश पर होंगे, तब भी आपकी नौकरी में पदोन्नति नहीं हो पाएगी। दसम भाव का स्वामी अंश से कमजोर हो, मृत अवस्था में हो, तब भी आपकी नौकरी में पदोन्नति नहीं हो पाएगी। पदोन्नति को देखने के लिए आपको दशमांश कुंडली का भी अध्ययन करना पड़ेगा। अगर आपकी दशमांश कुंडली में दसम भाव, दसम भाव का स्वामी किसी प्रकार से अच्छी स्थिति में होगा तो आपकी पदोन्नति निश्चित हो जाएगी। तो आप केवल लग्न कुंडली का दसम भाव देख करके निश्चित नहीं कर सकते हैं कि आपकी पदोन्नति होगी या नहीं होगी। लग्न कुंडली का दसम भाव का अध्ययन करते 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 समय आपको दशमांश कुंडली का भी अध्ययन जरूर करना चाहिए। अगर दशमांश कुंडली आपकी मजबूत है, दशमांश कुंडली का लग्नेश लग्न मजबूत है, दसम भाव का स्वामी मजबूत है, दसम भाव मजबूत है, तो आपकी नौकरी में आपकी पदोन्नति निश्चित होगी। तो मित्रों, अगर आपकी लग्न कुंडली में लग्नेश और लग्न भाव भी कमजोर होगा, तब भी आपकी पदोन्नति नहीं हो पाएगी। अगर छठे भाव का स्वामी, आठवें भाव का स्वामी, द्वादश भाव का स्वामी दसम भाव में जाकर बैठ जाए, तब भी आपकी पदोन्नति नहीं हो पाएगी, पदोन्नति में दिक्कतें पैदा होगी।
या फिर दसम भाव और छठे, आठवें, बारहवें भाव के स्वामी की राशि परिवर्तन हो जाएगा, तब भी आपकी नौकरी में पदोन्नति नहीं हो पाएगी। हमारे कहने का मतलब है, दसम भाव दसम भाव का स्वामी किसी भी प्रकार से पीड़ित होगा तो आपकी नौकरी में पदोन्नति नहीं हो पाएगी। लग्न भाव और लग्नेश भी पीड़ित होगा, तब भी आपकी पदोन्नति नहीं हो पाएगी। अब पदोन्नति कब होगी? अभी तो हमने आपको बताया है कि जो ग्रह कमज़ोर है, दसम भाव कमज़ोर है, दसम भाव का स्वामी कमज़ोर है, कारक ग्रह कमज़ोर है, तो आपकी पदोन्नति नहीं हो पाएगी। अब पदोन्नति होगी कब? अब आप इसके बारे में भी ध्यान से सुनें। दसम भाव का स्वामी केंद्र में हो, स्वराशि का हो, उच्च राशि का हो, त्रिकोण में बैठा हो, मित्र की राशि पर बैठा हो या मित्र भाव, मित्र के साथ बैठा हो, तो आपकी पदोन्नति निश्चित होगी। उस ग्रह की महादशा, अंतर्दशा या मित्र की महादशा, अंतर्दशा में आपकी नौकरी में पदोन्नति निश्चित होगी। दसम भाव पर शुभ ग्रह की दृष्टि हो, जैसे शुक्र, गुरु, बुध, चंद्रमा, इनकी दृष्टि दसम भाव पर हो और दस जो ग्रह दृष्टि दे रहा हुआ है किसी प्रकार से पीड़ित ना हो, तो आपकी नौकरी में पदोन्नति निश्चित होगी। इसमें कोई चिंता करने की बात नहीं है। दसम भाव का जो कारक ग्रह होते हैं, जैसे सूर्य, मंगल, शनि, बुध, यह कुंडली में उच्च के हो, स्वराशि के हो, मित्र राशि के हो, त्रिकोण में हो और या फिर केंद्र में हो, तो इन ग्रहों की महादशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा में आपकी नौकरी में पदोन्नति बिल्कुल होगी, आपका प्रमोशन बिल्कुल होगा। दसम भाव का स्वामी जैसे हमने आपको बताया ही है कि अच्छी स्थिति में होगा, उच्च का होगा, तो आपकी पदोन्नति बिल्कुल होगी। आपकी लग्न कुंडली में लग्नेश और लग्न भाव मजबूत होंगे तो आपकी पदोन्नति बिल्कुल होगी। दसम भाव के स्वामी नवम भाव का स्वामी राशि परिवर्तन करे या दसम भाव का स्वामी पंचम भाव का स्वामी राशि परिवर्तन करे, राशि परिवर्तन करे, दसम भाव का स्वामी लग्नेश राशि परिवर्तन करे तो भी आपकी पदोन्नति बिल्कुल होगी। इसके साथ साथ आप दशमांश कुंडली का भी अध्ययन करें। लग्न कुंडली में आपके ग्रह स्ट्रांग हैं और दशमांश कुंडली में आपके ग्रह स्ट्रांग नहीं है तो आपकी पदोन्नति में रुकावट पैदा होगी। तो दशमांश कुंडली में दसम भाव का स्वामी को आप देखें, छः आठ बारहवें भाव में तो नहीं है, अगर है तो आपकी पदोन्नति में रुकावट पैदा करेगा। लग्न भाव को देखें और लग्नेश को देखें दसम भाव की कुंडली में वह किसी प्रकार से पीड़ित है तो पदोन्नति में रुकावट पैदा करेंगे। तो मित्रों, यह है आपकी पदोन्नति में रुकावट पैदा करने वाले ग्रह, और अगर आपके ग्रह कुंडली में अच्छे हैं तो आपका प्रमोशन बिल्कुल होगा। तो अगर आपको नौकरी करते हुए 10 वर्ष से ज़्यादा व्यतीत हो चुका हो, आपका प्रमोशन नहीं हो पा रहा हो, तो आप उन ग्रहों का जप तप अनुष्ठान करें जो ग्रह आपकी पदोन्नति में रुकावट बन रहे हैं। जैसे दसम मान लीजिए आपको आपकी कुंडली में सूर्य ग्रह की महादशा चल रही है और आपकी कुंडली में दसम भाव का स्वामी सूर्य है और वह नीच राशि में बैठा है, तो आप सूर्य ग्रह की मंत्र जप तप करें तो आपकी पदोन्नति हो जाएगी। हमारे कहने का मतलब है जो ग्रह आपको पदोन्नति में रुकावट पैदा कर रहा है उस ग्रह को शांत करें, क्योंकि हमारी पदोन्नति महादशा, अंतर्दशा या किसी ग्रह की प्रत्यंतरदशा में ही होती है। अगर दसम भाव जिस ग्रह से पीड़ित हो तो उस ग्रह का जप तप अनुष्ठान करिए तो निश्चित ही आपकी नौकरी में पदोन्नति होगी, आपका प्रमोशन होगा। तो मित्रों, यह थी पदोन्नति के बारे में, प्रमोशन के बारे में एक छोटी सी जानकारी। अगर आप कुंडली स्वयं देखना जानते होंगे तो हमने जो सूत्र बताए हैं इन सूत्रों को आप अपनी कुंडली पर लगाकर देखेंगे तो पाएंगे कि आपकी पदोन्नति किस ग्रह की महादशा अंतर्दशा में हुई है, अगर नहीं हुई है तो किस ग्रह की महा के कारण आपकी पदोन्नति नहीं हो पा रही है। अगर आप कुंडली देखना नहीं जानते हैं तो आप हमसे कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं। जो स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहा है, आप इस नंबर पर संपर्क करके आप मात्र तीन सौ रुपया का शुल्क दे करके अपने कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं और जान सकते हैं कि आपके प्रमोशन में, आपके पदोन्नति में कौन सा ग्रह बाधक बन रहा है। अगर आप वास्तु शांति करवाना चाहते हैं या वास्तु संबंधित जानकारी चाहते हैं या आप किसी प्रकार का मुहूर्त जानना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मित्रों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मित्रों, मिलते हैं अगली वीडियो में ज्योतिष संबंधित नए विषय लेकर के। तब तक के लिए जय श्री राम।